तो आज हम बात करेंगे शुक्र और बुध अगर आपके सप्तम भाव में स्थित हैं तो इस युति का किस प्रकार का परिणाम आप लोगों को देखने को मिल सकता है। शुक्र और बुध जब भी सप्तम भाव में होंगे तो ऐसे जातक का जो जीवन साथी होगा उसको लिए वो काफ़ी सपोर्टिव नजर आएगा और वो काफ़ी धन धान्य से भरपूर होगा, निपुण होगा, काफ़ी अट्रैक्टिव दिखने वाला होगा और ऐसा जीवन साथी हमेशा हमेशा के लिए आपको जीवन में आगे बढ़ाने के लिए प्रेरित करेगा। इसके अलावा ऐसा जीवन साथी आपके जीवन में रचनात्मकता, सर्जन क्षमता ये सब लेकर आएगा, कुछ ना कुछ नई क्रिएटिविटी वो आपको लेकर आएगा आपके जीवन में। इसके अलावा ऐसा जीवन साथी बहुत ही अच्छा बिजनेस पार्टनर भी आपका बन सकता है। सप्तम भाव में जब भी ये युति हो तो कुछ हद तक कुछ मामलों में ये युति ज़्यादा अच्छे रिजल्ट नहीं दे पाती, क्योंकि ऐसे केस में जातक के एक्स्ट्रा कुछ रिलेशनशिप वगैरह बनना, एक्स्ट्रा कुछ अफेयर रहने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा रहते हैं। लेकिन एक तरीके से हम देखें तो दोनों ही अत्यंत शुभ ग्रह हैं। अब ये दोनों शुभ ग्रह जब हैं तो निश्चित रूप से इनमें से कोई भी अच्छी स्थिति में ही होना चाहिए सप्तम भाव में। अगर कोई भी नीच का हो गया है तो फिर उसके रिजल्ट काफ़ी कम हो जाएंगे और फिर इस युति के जो परिणाम आएंगे सम्मिलित रूप से वो उतने अच्छे नहीं कहे जा सकते या उनमें अवश्य आपको कमी देखने को मिलेगी। तो शुक्र और बुध जब भी यहाँ आते हैं ऐसे में आपकी पर्सनैलिटी में भी वो चार चांद लगाते हैं, आपकी पर्सनैलिटी भी काफ़ी अट्रैक्टिव हो सकती है। लेकिन देखा जाए तो ये कंजक्शन आपको काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर बना देगा। कभी-कभी जो विपरीत लिंग के लोग हैं उनकी तरफ आपका अट्रैक्शन बहुत ही ज़्यादा रहता है इस कंजक्शन की वजह से। साथ ही ऐसे जातकों का जो लाइफ है काफ़ी ज़्यादा समय पे सेटल होता है, इनका मैरिज समय पे हो जाएगा, इनको बिजनेस अगर ग्रो करना हो तो बिजनेस भी अच्छा चलेगा। साथ ही इनके पास एक स्पेशल स्ट्रेटेजी रह सकती है कभी-कभी अपने बिजनेस को चलाने और ग्रो करने के लिए। तो ऐसे लोग हो सकता है मैरिज के बाद ज़्यादा बिजनेस माइंडेड देखने को मिले, या इनकी तरफ एक तरीके से पैसा जो होगा, धन होगा, लग्जरी वस्तुएं होंगी, वो इनकी तरफ अट्रैक्ट होंगी हमेशा हमेशा के लिए। तो ऐसे जातकों के जीवन में कभी भी पैसे की कमी नहीं रहेगी और स्पेशली आपकी मैरिज होने के बाद आपके जीवन में पैसे की कमी कभी-कभी नहीं रहती है। अब यहाँ पे आपको ये देखना पड़ेगा कि ये दोनों कौन-कौन से भावों के स्वामी हैं। जिन भी भावों के ये स्वामी होकर यहाँ आ रहे हैं उन भावों से रिलेटेड जो आपके रिश्ते हैं उनका रोल काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाएगा आप लोगों के लिए। तो शुक्र और बुध जिन भी दो भावों के स्वामी हैं, दो दो भावों के ये दोनों ही स्वामी होंगे आपके चार्ट में, उन भावों से भी कनेक्शन जोड़ के देख लीजिए और उन भावों के जो रिजल्ट आएंगे वो भी काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट आएंगे सप्तम भाव को देखते हुए। जैसे मान लीजिए किसी का अगर शुक्र है वो लाभ स्थान का स्वामी है, तो ऐसे में निश्चित है कि आपका जो पार्टनर होगा वो या तो बहुत ज़्यादा पैसे कमा रहा होगा, भले ही वो अपने जॉब से कमाए या अपने बिजनेस से कमाए, कैसे भी हो सकता है। इसके अलावा पार्टनर की जो फैमिली होगी वो काफ़ी ज़्यादा पैसे वाली हो सकती है और आपको जीवन साथी के आते समय यानी मैरिज के समय ज़्यादा पैसा मिल सकता है, धन वगैरह, गाड़ी वगैरह। तो आपके जीवन में ये कंजक्शन कुछ हद तक हम ये भी मान लें कि मैरिज के बाद जो एक अच्छी स्थिति है आपकी लाइफ में वो क्रिएट करेगा। आपके जीवन में सुखों का जो अभाव चल रहा होता है कभी-कभी पहले, वो बाद में सुखों का अभाव नहीं रहता और एक अच्छी लाइफ देखने को मिलती है कभी-कभी। इस केस में आपको ये देखना है कि इनमें से कोई भी पीड़ित नहीं होना चाहिए, कोई भी वक्री नहीं होना चाहिए और किसी भी दूसरे ग्रह का प्रभाव जब यहाँ पड़ रहा हो तो आपको काफ़ी दिक्कतें आ सकती हैं। लेकिन देखिए यहाँ भी कुछ हद तक ऐसी दिक्कतें आती हैं, जैसे रिलेशनशिप वाइज कुछ हद तक चीटिंग होने के चांसेस या एक एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं जातकों के। इसके अलावा ऐसे जातक हमेशा दूसरों को अट्रैक्ट करने में माहिर होंगे, उनके अंदर काफ़ी ज़्यादा काबिलियत होगी। अगर इस प्रकार के जातक कोई ज्वेलरी वगैरह का बिजनेस करें, कोई लेडीज़ से जुड़े हुए सामान का बिजनेस करें या कोई ऐसा बिजनेस करें जहां पे आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से कनेक्ट हो सकते हो, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आप सर्विस प्रोवाइड कर सकते हो, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आप अपने साथ जोड़कर आगे बढ़ सकते हो, तो उन मामलों में इस कंजक्शन के रिजल्ट बहुत ही बेटर हो सकते हैं। साथ ही ये कंजक्शन आपको काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर बना देगा, आपको क्रिएटिविटी के मामले में, कौशल के मामले में, रचनात्मकता के मामले में काफ़ी अच्छे रिजल्ट यहाँ से निकल के आएंगे। तो ये कंजक्शन एक तरीके से आपके पार्टनर के लिए भी उतना ही ज़्यादा अच्छा रहेगा जितना अच्छा ये आपके लिए रहेगा। अब यहाँ पे हो सकता है कि आपका जो बिज़नेस है पहले उतना ग्रो नहीं कर रहा, लेकिन आपकी मैरिज होने के बाद आपका बिज़नेस ज़्यादा ग्रो करेगा, आप ज़्यादा बिजनेस माइंडेड हो जाएंगे। तो मोस्टली ऐसे जातकों को हम ये भी बोल सकते हैं कि उन लोगों का जो माइंडसेट होता है वो बिजनेस माइंडसेट होता है और वो ज़्यादातर अपने बिजनेस पे फोकस कर पाते हैं अभी मैरिज के बाद। हालांकि इतने वो पहले फोकस कर पाएँ या ना कर पाएँ वो बात अलग है, बट मैरिज के बाद आपकी लाइफ में काफ़ी सारे ट्रांसफॉर्मेशंस आने की संभावना रहती है और इवन आप अच्छे डिसीजंस ले पाते हो बाद में। अब बुध और शुक्र का यहाँ पर आना निश्चित रूप से ही आपके लिए अच्छी स्थिति क्रिएट करेगा, चाहे वो रिलेशनशिप की बात हो, रिलेशनशिप में सपोर्ट की बात हो, लेकिन कुछ हद तक कैरेक्टर को लेके थोड़ा प्रश्न चिन्ह जरूर लग सकता है। और विशेषकर जब Rahu से ये दोनों ग्रह प्रभावित हो रहे हों तो आपका बिजनेस तो अच्छा चल जाएगा, बिजनेस तो आपका काफ़ी अच्छा ग्रो कर जाएगा, लेकिन आपके कैरेक्टर पर दाग लगने की संभावना बन जाती है। तो ऐसे जातकों को काफ़ी ज़्यादा ध्यानपूर्वक मैरिज करना चाहिए और इनका जीवन में जो सेटलमेंट है या इनको जो प्रोग्रेस है वो जल्दी देखने को मिलेगी। बट ऐसे जातकों को हमेशा अपने ऊपर धैर्य रखना होगा और कभी-कभी इनका रिलेशनशिप वाइज उतनी अच्छी लाइफ रहती नहीं जब शुक्र की स्थिति खराब हो जाती है बुध के साथ रहते हुए, तो आपको ये सब भी देखना पड़ेगा। लेकिन कभी-कभी हम ये भी देखते हैं कि ऐसे जातक सिर्फ अट्रैक्शन वाला प्यार करते हैं कभी-कभी, ये वास्तव में किसी से ट्रू लव नहीं कर रहे होते, लेकिन अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा होने की वजह से, अट्रैक्शन की वजह से ये किसी से प्यार दिखाते हैं। तो ये एक फेक तरीके का लव या सिर्फ दिखावा हो सकता है कभी-कभी। ऐसा आपको काफ़ी बार काफ़ी सारी कुंडलियों में देखने को मिला होगा और ये मोस्टली इस प्रकार से जब भी कंजक्शन बनेगा तो संभावना बनती ही है।
अब देखिए, ये जो कंजक्शन है वो किसी भी प्रकार से आपको रचनात्मक कार्यों की तरफ ज़्यादा धकेलेगा। आपकी जो सोच होगी, आपकी जो मेंटलिटी होगी शादी के बाद, वो कुछ हद तक ज़्यादा क्रिएटिव होगी, ज़्यादा अच्छे से सोच पाओगे, अपने फैमिली के डिसीज़न या अपने बिजनेस डिसीज़न, अपने पार्टनर के बारे में डिसीज़न अच्छे से ले पाओगे। साथ ही इस केस में ये भी तय है कि आपका जो जीवन साथी होगा या आप खुद होंगे, अपनी जो भी हॉबीज़ हैं उनको बहुत अच्छे से आप इंजॉय करोगे अपनी लाइफ में। तो इस वजह से कोई ना कोई ऐसा प्रोफेशन भी आपका बन सकता है जो आपकी हॉबी हो, या पहले वो आपकी हॉबी रही हो लेकिन बाद में आपने उसको एक फुल टाइम अपना बिजनेस या फुल टाइम एक प्रोफेशन बना लिया हो। इस वजह से आपकी पॉपुलैरिटी, आपकी पहचान बहुत ज़्यादा हो सकती है। अगर ये दोनों ही ग्रह सूर्य से प्रभावित हो जाते हैं तो इस केस में आपको ज़्यादा पॉपुलैरिटी मिलने, ज़्यादा जनसमर्थन या मान सम्मान मिलने के चांसेस बनेंगे। लेकिन फिर आपकी मैरिड लाइफ के भी डिस्टर्ब होने का डर उतना ही ज़्यादा रहता है। अब इनमें से कोई भी आपके छठे, आठवें और बारहवें भाव का स्वामी नहीं होना चाहिए। अगर इन भावों का स्वामी होगा तो रिश्तों में काफ़ी चुनौतियां लेकर आएगा, स्पेशली आपकी मैरिड लाइफ में आपको काफ़ी सारे संघर्षों का सामना करना पड़ेगा, काफ़ी ज़्यादा उतार चढ़ावों का सामना करना पड़ेगा। भले ही ये दोनों ग्रह शुभ हैं और काफ़ी अच्छे एक दूसरे के दोस्त भी हैं, लेकिन फिर भी देखा जाए तो छः आठ बारह का स्वामी होने की वजह से हमेशा एक रिस्क आपको रिश्तों में देखने को मिलेगी। अब ये जो स्थिति है दोनों की, इनमें से कौन ज़्यादा प्रबल है उसका प्रभाव सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगा। दूसरी बात यहाँ पर यह है कि शुक्र हैं वो रचनात्मक कौशल को और सर्जन क्षमता के कौशल को दिखाते हैं, हैंड की स्किल को दिखाते हैं। तो यहाँ पर आपके साथ एक रचनात्मक कौशल तो जुड़ा हुआ है ही, साथ में आपके पास बुध ग्रह भी है जो कि माइंड का है, बुद्धि का है, वाणी का है। इस वजह से आप अपनी वाणी को बेहतर इस्तेमाल कर सकते हो अपनी क्रिएटिविटी को बढ़ाने के लिए, या आप अपने माइंड को बहुत बेहतर इस्तेमाल कर सकते हो अपनी क्रिएटिविटी को इंक्रीज करने के लिए। तो यहाँ पर दोनों चीज़ें ही आपको मिल जाती हैं इस कंजक्शन की वजह से। भले ही तो आपका एक अच्छा माइंड सेट मिल जाता है, भले ही तो आपकी एक अच्छी क्रिएटिव स्किल आपके साथ जुड़ जाती है। तो इस केस में ये प्रबल संभावना बन जाती है कि आप जिस भी फील्ड में जाएंगे वहाँ पर बहुत अच्छा एनालिसिस करेंगे, बहुत अच्छे से चीज़ों को देखेंगे, परखेंगे, उसके बाद डिसीजन लेंगे। और ऐसी कंडीशन में आपको जीवन साथी के साथ जितनी बार आप पार्टनरशिप करोगे, जितनी लंबी आपकी पार्टनरशिप रहेगी, उतना ही फ़ायदा मिलता जाएगा। तो जीवन साथी आपके जीवन में बहुत कुछ लेकर आएगा, भले वो आपके जीवन में कुछ ऐसी चीज़ें हो सकती हैं जिनको नहीं लेके आ रहा है, आपको वो सब करना पड़ेगा, वो सब आपको बनाना पड़ेगा, लेकिन खुद की मेहनत से, खुद के एफर्ट से। बट ये कंजक्शन आपकी ओवरऑल लाइफ को काफ़ी ज़्यादा ईजी कर देगा और आप अपनी हॉबीज़ पे ज़्यादा फोकस करोगे, आप अपने ऐसे कार्यों पे जहाँ पे आपको एंजॉय होता है एकदम से, आप बहुत अच्छा फील करते हो जहाँ पर, ऐसे कार्यों पे आप ज़्यादा फोकस करने वाले हो इस कंजक्शन की वजह से। इसके अलावा ऐसे जीवन साथी जो होगा आपका वो काफ़ी सपोर्टिव होने के साथ साथ काफ़ी सुंदर होगा, व्यक्तित्व वाइज भी देखा जाए तो वो बहुत ही अच्छा होगा। तो ये कुछ रिजल्ट हैं जो आपको शुक्र और बुध की युति सप्तम भाव में होने से मिल सकते हैं। फिलहाल वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।